हेलो फ्रेंड्स, वेलकम here. कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing good. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए न्यू रीडिंग लेकर एंड आज की रीडिंग है picker pile picker card reading, जिसमें हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि आपके आपके future spouse के साथ कनेक्शन कैसा होगा, कैसी कंपैटिबिलिटी होगी, उनके साथ आपका रिलेशनशिप कैसा होगा, आपका कनेक्शन कैसा होगा, आपकी फीलिंग्स कैसी होगी, आपके रिश्ते में future spouse के साथ गहराई कितनी होगी, कितना love होगा, कितनी अफेक्शन होगा, कितने कितना ग्रेस होगा, कितना एक दूसरे को आप लोग अप्रिशिएट करोगे। ओवरऑल जो भी कार्ड्स बताएंगे मैं सारे मैसेजेस आपको दूंगी। future spouse के साथ आपका रिश्ता कैसा होगा, ये रीडिंग है टाइमलेस, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। ये रीडिंग है जनरल, तो जितने रेजोनेट करे उसको अपने पास रखें एंड लीव द रेस्ट। हमारे पास है दो pile, pile number one the caring connection, pile number two the door to romance. जो सा भी पाइल आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है मैं पास से दिखा देती हूँ, आपको उस कार्ड को चूज़ करना है, उस पाइल को चूज़ करना है और वहाँ से अपनी रीडिंग देखना स्टार्ट करना है। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर। वेलकम pile number वन, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा केयरिंग कनेक्शन का कार्ड चूज़ किया है। इस रीडिंग में हम लोग चेक करने वाले हैं कि future spouse के साथ आपका रिश्ता कैसा रहने वाला है। अगर आप हस्बैंड के लिए देख रहे हैं तो भी ये रीडिंग आपके लिए है, अगर आप वाइफ के लिए देख रहे हैं तो भी ये रीडिंग आपके लिए है। मैं क्योंकि गर्ल हूँ तो मैं ऐसे बात करती हूँ कि जैसे आप अपने हस्बैंड ढूंढ रहे हैं, बट उन्हीं मैसेजेस को आप एज ए वाइफ भी पिक कर सकते हैं, दैट मीन्स अपनी वाइफ के लिए भी पिक कर सकते हैं। ओके, तो ये रीडिंग जेंडर बेस्ड नहीं है, मुझे जैसे कंफर्टेबल लगता है मैं वैसे बात करती हूँ। आपके future spouse चाहे हस्बैंड है चाहे वाइफ है, जिसके लिए भी आप आगे सोच रहे हैं, ये रीडिंग उनके लिए है। फोर्टीन आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है, फाइव इंपॉर्टेंट हो सकती है, ट्वेंटी थ्री इंपॉर्टेंट हो सकती है, थर्टी इंपॉर्टेंट हो सकती है, फोर इंपॉर्टेंट हो सकती है, one twenty eight nineteen important हो सकती है, टेन इंपॉर्टेंट हो सकती है, ट्वेंटी टू इंपॉर्टेंट हो सकती है, या फिर इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए थर्टीन। ओके, तो ये डेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। केयरिंग कनेक्शन इज इम्प्लाइंग कि आपके हस्बैंड को, आपके वाइफ को, आपके future spouse को आपकी बहुत कदर होगी, वो आपकी बहुत केयर करेंगे, बहुत आपकी देखभाल करेंगे एंड आपको कोई भी असुविधा या परेशानी नहीं होने देंगे। आपकी छोटी से छोटी ज़रूरतों और ख्वाहिशों को पूरा करेंगे और हमेशा आपको एक सिक्योर फीलिंग्स और बहुत ही लकी वाली वाइब्स देंगे कि आपकी उनके साथ शादी हो गई तो जैसे आपने बेस्ट हस्बैंड और वाइफ वर्ल्ड के अचीव किए हैं। लाइक तो ये कनेक्शन बहुत केयरिंग होने वाला है। अब हम देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। तो आप लोगों का फर्स्ट कार्ड है द टावर कार्ड। ये रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। ये रीडिंग जनरल है तो जितनी रेजोनेट करे उसको रखें and leave the rest. The tower is implying कि आपकी मैरिज के बाद आपकी लाइफ में एक बिग ट्रांसफॉर्मेशन चेंजेस आएंगे, ठीक है, बहुत बड़े major changes. Ten of cups, Cancer, Pisces, Scorpio आप या आपके पर्सन हो सकते हैं, कैप्रिकॉर्न हो सकते हैं, six of rods, Aries, Leo, Sag हो सकते हैं। ये पर्सन आपको लेकर बहुत पैशनेट होंगे। ये पर्सन कोई बिजनेसमैन हो सकते हैं, बिजनेस वुमेन हो सकती हैं, अदरवाइज ये पर्सन हो सकते हैं आ, कोई इवेंट ऑर्गेनाइजर, या फिर इनका बिजनेस या इनका कारोबार या इनकी जॉब रिलेटेड टू ट्रैवल हो सकती है, या फिर इनके skills modelling, fashion designing, YouTube channel, social media sites पे इनका नाम फेम काफ़ी ज़्यादा हो सकता है या फिर आपका हो सकता है। ये पर्सन बहुत एनर्जेटिक हैं, बहुत इमोशनल हैं। इनके साथ आपके दो बच्चे हों ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। दैट मीन्स आफ्टर मैरिज आप लोगों के दो बच्चे हों। एंड uh, इस रिश्ते में कनेक्शन बहुत केयरिंग रहेगा। इनिशियली हो सकता है कि थोड़े अप्स एंड डाउन रहें, चेंजेस को एक्सेप्ट ना कर पाएँ आप या ये पर्सन, आपको या इस पर्सन को लगे कि थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है इस रिश्ते में, लेकिन बहुत जल्दी आप एक दूसरे को वेल अंडरस्टैंड करते हुए, समझते हुए, एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए हैप्पी फैमिली तक पहुंचोगे एंड अपने लाइफ में, अपने गोल्स में, अपने कनेक्शन में विन कर जाओगे। ये पर्सन आपको बहुत प्यार करेंगे, आपकी बहुत देखभाल करेंगे, आपको इधर से उधर घुमाएंगे, आपको वर्ल्ड टूर करवाएंगे, सिटी टू सिटी विजिट करवाएंगे एंड ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल होंगे। तो ओवरऑल कनेक्शन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा रोमांटिक होंगे, पैशनेट होंगे एंड सोसाइटी, समाज और फैमिली के साथ चलने वाले होंगे। ये कनेक्शन हो सकता है कि ऑनलाइन बिल्डअप हो, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न ये पर्सन हो सकते हैं। इन पर्सन का आपको पाना जस्ट लाइक ऐसी चीज़ है जैसे एक छोटे से बच्चे को डायमंड का मिल जाना और उसको ऐसा लगना कि अब वो उसको किसी भी कॉस्ट पर खो नहीं सकता। हर कॉस्ट पे उसको उसकी देखभाल करनी है, उसकी केयर करनी है।
उसको कोई नुकसान नहीं पहुँचने देना है। तो ये पर्सन जस्ट लाइक दैट होंगे फॉर यू, इनका बिहेवियर ऐसा होगा। फोर ऑफ पेंटिकल्स, ये पर्सन थोड़े से ज़िद्दी हो सकते हैं, स्टबर्न हो सकते हैं, अपने पेरेंट्स के बहुत दुलारे या दुलारी हो सकते हैं, मतलब उनके पेरेंट्स ने उनको बहुत प्यार से पाला पोसा और बड़ा किया है। अपनी मदर के बहुत लाडले हो सकते हैं, कैरियर ओरिएंटेड हो सकते हैं, कैरियर में काफ़ी अच्छी पकड़ है इनकी, कैरियर में काफ़ी नेम फेम, पैसा और तरक्की है इनके पास। काफ़ी आप रिच पर्सन के साथ मैरिज करने वाले हो और ये पर्सन सिर्फ फाइनेंशियली रिच नहीं है, इनका दिल भी बहुत बड़ा है, बाय हार्ट ये पर्सन बहुत रिच है। और आपका इनकी लाइफ में जाना, आपका इनके साथ मैरिज करना, जस्ट लाइक कि इनका कोई ऐसा ड्रीम कम ट्रू हो गया और इनको एक ऐसा पर्सन मिल गया, एक ऐसा पार्टनर मिल गया, इतना अच्छा पार्टनर मिल गया कि जहाँ तक इन्होंने सोचा नहीं था। तो ये आपकी बहुत वैल्यू करने वाले हैं, बहुत कद्र करने वाले हैं, बहुत प्यार से रखने वाले हैं। इस कनेक्शन में आपको किसी भी कॉस्ट पर ये सेक्रीफाइस नहीं कर सकते। ये आपको लेकर काफ़ी पैशनेट, एनर्जेटिक रहने वाले हैं। ये आपके साथ इधर से उधर सिटी टू सिटी टूर करने वाले हैं, आपको नई नई जगह एक्सपीरियंस कराने वाले हैं। एंड अगेन ट्रैवलिंग का कार्ड है, पैशन का कार्ड है। ये पर्सन बहुत पैशनेट है आपके लिए, ये पर्सन बहुत लव करेंगे आपको, बहुत रोमांटिक फीलिंग्स हैं इनकी। बेडरूम लाइफ भी आपकी बहुत पैशनेट होगी, पैसा भी आपके पास काफ़ी अच्छा होगा, सिटी टू सिटी आप लोग घूमोगे भी। एंड ये पर्सन इमोशनली भी आपके लिए बहुत सीरियस होंगे, बहुत ज़्यादा अवेलेबल रहेंगे और ये पर्सन आपको दिल और जान से प्यार करने वाले हैं, ठीक है। तो इस पर्सन के साथ, आपके future spouse के साथ आपका रिलेशनशिप बहुत डीप, इंटेंस और गहरा होने वाला है। आप की मैरिज लाइफ में बहुत शांति होगी और हो सकता है कि आप घर से थोड़ा दूर जाकर अपनी लाइफ सेटल डाउन करो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। ओवरऑल सिचुएशन बहुत शांति, सुकून, सब्र और बहुत ही हैप्पीनेस वाली है, जिसमें हैप्पी फैमिली है, पेरेंट्स हैं, बच्चे हैं, सब एंजॉय कर रहे हैं, कुदरत की ब्लेसिंग उनके साथ है, आ, पैसा और तरक्की उनके साथ है, लोग उनको जानते हैं, सोसाइटी उनकी कदर करती है और एक बिग ट्रांसफॉर्मेशन चेंज, जितना चेंज और जितना अच्छा रिश्ता आप सोच रहे हो उससे भी बहुत ज़्यादा बेटर, ठीक है। बस थोड़ा सा ये रहेगा कि ये पर्सन थोड़े ज़िद्दी होंगे और समटाइम अपनी ज़िद पे आ जाएंगे तो इन्हें मनाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। Nothing else, nothing else, overall situation is more than enough good, okay. Rest ये पर्सन बहुत शांत नेचर के होंगे, कम बात करते होंगे, बट जब बात करेंगे तो बहुत ही पोलाइट वे में, बहुत अच्छे तरीके से। एंड किडिंग बिहेव इनका बहुत कम लगता है, ईजिली ये किसी के साथ इन्वॉल्व नहीं होते हैं और जब इन्वॉल्व हो जाते हैं तो इनके पास बातों का खजाना होता है। ये पर्सन ऐसे होंगे जो जिनको आपको पीछे से बैक से हग करना बहुत पसंद होगा, आपको फ्लावर्स देने बहुत पसंद होंगे एंड आपकी स्माइल थोड़ी देर वेट करके चेक करना बहुत पसंद होगी कि आपको इनका गिफ्ट कितना अच्छा लगा। इवन दो ये पर्सन बहुत लग्जीरियस लाइफ जीते हैं, बट स्टिल आपके लिए ये वो छोटे छोटे काम करने वाले हैं जो कि आपको स्पेशल फील करवाएं। अगर आप हस्बैंड हैं तो आप यही चीज़ें वाइफ से कनेक्ट कर सकते हैं, बॉयज़ हैं तो, और अगर आप गर्ल्स हैं तो यही चीज़ें आप हस्बैंड से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने pile 1 चूज़ किया। होप रेजोनेट की होगी, होप पसंद आई होगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स भी बुक करा सकते हो। ऑलरेडी डिस्काउंट अवेलेबल है न्यू ईयर की वजह से अप टू 50%, जिसमें आपकी और आपके हस्बैंड की ही बात होगी। Rest each and everything is very good, very fine in this reading. Congratulations in advance. Bye for now. Have a good day. Take care. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Hey friends, welcome here. जिन्होंने डोर टू रोमांस चूज किया है, 333 numbers, 3333 numbers, आपको ऐसे नंबर्स हो सकता है, एंजल नंबर्स दिखते हों। 3 आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है, 12 और 21 आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। डोर टू रोमांस हम इस रीडिंग में चेक करने वाले हैं कि आफ्टर मैरिज आपकी स्पाउस से आपकी कंपेटेबिलिटी कैसी होगी। अगर आप बॉयज़ हैं तो आप अपनी वाइफ के लिए चेक कर सकते हैं और अगर आप गर्ल्स हैं तो अपने हस्बैंड के लिए। ये जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है, बट मैं वैसे बात करती हूँ जैसे मुझे कन्वीनियंट लगता है। बीइंग अ गर्ल मैं ऐसे बात करूँगी जैसे आ, कोई हस्बैंड हो, लेकिन आप उन्हीं चीज़ों को अपनी वाइफ से भी कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये रीडिंग जेंडर बेस्ड नहीं है, जैसे मुझे कंफर्टेबल लगता है मैं बात करती हूँ। ये रीडिंग टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। ये रीडिंग जनरल रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं है सभी मैसेजेस सभी के लिए हों। जो मैसेजेस आपके लिए हैं उनको पिक करें and leave the rest. Door to romance is saying कि आप लोगों के लिए आफ्टर मैरिज रोमांस का डोर ओपन हो जाएगा। दैट मीन्स आप लोगों को बहुत टाइम से इंतज़ार है एक रोमांटिक लाइफ का। बहुत टाइम से आप लोग सिंगल हैं एंड वेट कर रहे हैं कि कब रोमांटिक लाइफ आएगी, आ, कब रोमांस होगा लाइफ में, कब पैशन होगा लाइफ में, कब केयरिंग, लविंग और बहुत ज़्यादा पैम्परिंग कनेक्शन होगा हमारी लाइफ में, कब हम लोग सिंगल से डबल हो जाएंगे, मिंगल हो जाएंगे। तो हम चेक करते हैं कि आपके टारो कार्ड्स क्या कहते हैं। द एम्परर, एरीज ये पर्सन हो सकते हैं और एम्परर इज इम्प्लाइंग 4 आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकता है, 22 प्रोमिनेंट हो सकता है, 13 प्रोमिनेंट हो सकता है और ये पर्सन ना आपसे एज में बड़े हो सकते हैं। अगर आप फीमेल्स देख रहे हैं, गर्ल्स देख रहे हैं तो आपके हस्बैंड आपसे एज में बड़े होंगे और अगर आप बॉयज़ देख रहे हैं तो आपकी वाइफ आपसे एज में छोटी होंगी, ठीक है। तो रीडिंग को आप उसी वे से ले सकते हैं जैसे मैं बता रही हूँ, बट मैं गर्ल हूँ तो मैं हस्बैंड के अकॉर्डिंग बात कर रही हूँ कि आपको हस्बैंड कैसे मिलेंगे, लेकिन वही चीज़ आप लोग अपनी वाइफ के लिए भी एडजस्ट कर सकते हैं और समझ सकते हैं। तो ये पर्सन क्वाइट रिस्पॉन्सिबल होंगे, बहुत मैच्योर इनमें एनर्जी होगी। अगर आपकी वाइफ भी हैं तो ये एक मस्कुलिन पावर में होंगी जिसके पास नेम फेम पैसा तरक्की सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा और एक अथॉरिटी भी इनके पास अच्छी होगी। नो मैटर कि आप हस्बैंड के लिए देख रहे हो या वाइफ के लिए, ये एक अच्छी अथॉरिटी वाली जॉब पर होंगे। Queen of Pentacles, Queen of Pentacles is again implies Taurus Virgo Capricorn आपके पर्सन हो सकते हैं या आप हो सकते हैं। एंड ये पर्सन की अथॉरिटी बहुत अच्छी होगी, ये पर्सन के पास अथॉरिटी अच्छी होगी, पैसा अच्छा होगा, इनका स्टैंडर्ड अच्छा होगा। क्वीन और एम्परर की तरह ये अपनी लाइफ में टाइम स्पेंड करते होंगे और इनको बहुत लोग जानते होंगे, इनके लाइफ में बहुत ग्रोथ होगी। एंड ये किसी अच्छी गवर्नमेंट जॉब पे हो सकते हैं, ये किसी अच्छी अथॉरिटी वाली जॉब पर हो सकते हैं, ये किसी हायर प्रोफाइल से कनेक्टेड हो सकते हैं जिनमें इनको बहुत लोग जानते हैं और इनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। तो ये पर्सन बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं कि मैरिज हो जाए, सिंगल से मिंगल हो जाए, रोमांटिक लाइफ स्टार्ट हो जाए। तो जस्ट लाइक यू, इस पर्सन को भी वेट है आपका। ओके, सिर्फ आपको वेट नहीं है इनका, he or she is also waiting for you. And your next card is five of rods. Five of rods means इस पर्सन ने लाइफ में बहुत स्ट्रगल देखा है, आपने लाइफ में बहुत स्ट्रगल देखा है एंड बहुत स्ट्रगल के बाद, बहुत कंपटीशन के बाद ये मुकाम इन्होंने हासिल किया है। एंड अब इन्हें लगता है कि इनका स्ट्रगल ख़त्म हो गया, जो चाहिए था इन्हें मिल गया एंड अब ये रेडी है मैरिज के लिए। He or she is ready for the marriage. Okay, your next card is the judgement. This is the divinely guided connection, divinely guided journey. Leo और सैज भी आप लोग हो सकते हो। एंड दिस इज इम्प्लाइंग कि ये डेस्टाइंड कनेक्शन है, you guys are made for each other, soulmate connection, twin flame connection हो सकता है ये। एंड बहुत टाइम से आप इस कनेक्शन को मैनिफेस्ट कर रहे हो। सेवन ऑफ कप्स, आपके पर्सन के पास ना इतनी तरक्की है और इतने ऑफर्स हैं मैरिज के लिए कि जिसमें खुद ही कंफ्यूज रहते हैं कि किसको सेलेक्ट करें और किसको रिजेक्ट करें। कुछ चीज़ें ऐसा भी हो सकता है जब मैं आपके पर्सन की बात कर रही हूँ तो आपसे रेजोनेट कर रही हूँ, बिकॉज एनर्जी समटाइम्स स्विच कर जाती है। The star, the star is again implying एक ऐसे पर्सन जो बहुत स्पिरिचुअल हैं, धार्मिक हैं, नेम फेम बहुत अच्छा है, बैलेंस बना के लाइफ में बहुत अच्छे से चलना जानते हैं और इनको बहुत दुनिया जानती है। जस्ट लाइक अ स्टार, ये सोशल मीडिया पे हो सकते हैं, यूट्यूब चैनल्स पे हो सकते हैं, इनकी अपने अपना प्लेटफॉर्म हो सकता है, अपने एप्लीकेशंस हो सकते हैं, अपने गूगल में कई वे हैं गाइस फेमस होने के, तो ये फेमस पर्सनालिटी हो सकते हैं। The high priestess, the high priestess is again implying कि ये पर्सन बहुत इंट्यूटिव होंगे, वेल बैलेंस होंगे, वेल मैच्योर होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे and tarot readers, spiritual healers, spiritual worker, teacher, nurse, doctor, lawyer या किसी भी सर्विस देने वाली फील्ड में हो सकते हैं। ब्लैक और वाइट इनके पास व्हीकल हो सकता है, पेट लवर ये हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपकी आफ्टर मैरिज लाइफ कैसी रहेगी। First thing is this, door to romance open हो रहा है, बहुत ज़्यादा रोमांटिक लाइफ रहने वाली है। हनीमून का फेज़ काफ़ी लंबा चलने वाला है। सेकेंड थिंग इज़ दिस कि आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हो मैरिज का, और आप लोग हो सकता है थर्टी के नियर हो या थर्टी के अबव हो, देन आपकी मैरिज हो। थर्ड थिंग इज़ दिस कि आप लोगों के मैरिज में बहुत स्ट्रगल रहेगा, बहुत प्रॉब्लम्स रहेंगी, बट फाइनली जब मैरिज हो जाएगी तो वो इतने अच्छे घर में होगी कि जिसको देख कर ना दुनिया जल जाएगी कि इसको इतना अच्छा रिश्ता कैसे मिल गया, या इसको इतना अच्छा पार्टनर कैसे मिल गया, या इसको इतनी अच्छी पार्टनर कैसे मिल गई। तो लोग आपसे बहुत जेलस करने वाले हैं। आफ्टर मैरिज आपके आपके पर्सन से काफ़ी अच्छी बनेगी एंड आपके पर्सन जो हैं आपकी बहुत केयर करेंगे, आपको बहुत लव करेंगे एंड <clears throat> बिल्कुल ओपन होकर चलेंगे आपके साथ, कोई भी चीज़ छुपाएंगे नहीं, हाइड एंड सीक खेलेंगे नहीं एंड अपने लाइफ के स्ट्रगल्स को, टेंशन्स को, परेशानियों को, सब चीज़ों को आपसे डिस्कस करेंगे। एंड इनका फाइनेंस काफ़ी अच्छा होगा तो ऑब्वियसली फाइनेंस का भी आप लोग बहुत बेनिफिट उठाने वाले हो। आफ्टर मैरिज आप लोगों का फाइनेंस काफ़ी इंप्रूव करेगा, बहुत ग्रोथ होगी लाइफ में। एंड ये मैरिज जस्ट लाइक ऐसी होगी जैसे आपका एक न्यू बर्थ हुआ है, एक न्यू बिगनिंग हुई है लाइफ में, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपके लाइफ में आएंगे। एंड आपके पर्सन थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं समटाइम। आफ्टर मैरिज भी ऐसा हो सकता है कि इनकी डिसीजन मेकिंग पावर कम हो या फिर इन्हें नहीं समझ में आता हो कि क्या करें और क्या ना करें। देन ये डेफिनेटली आपसे गाइडेंस लेंगे, आपकी गाइडेंस के अकॉर्डिंग अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगे। एंड थोड़ा सा हो सकता है आपके या इस पर्सन की मरकरी या फिर केतु प्लैनेट्स में थोड़ी प्रॉब्लम हो, बट उसकी रेमेडीज़ करेंगे तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। रेस्ट मुझे कोई मेजर इशू दिखाई नहीं देता, बस ये दिखाई देता है कि थोड़े से ये पर्सन कंफ्यूज रहेंगे और थोड़ा सा ऐसा होगा कि सम टाइम नोक झोंक रेज हो सकती है, बट जैसे ही वो नोक झोंक रेज होगी बहुत जल्दी ये पर्सन आपको मना लेंगे, कुछ एक्सपेंसिव गिफ्ट देकर, प्यार से, दुलार से। ये पर्सन आपको बाहर घुमाने लेके जाएंगे। ये पर्सन को ऐसा लगेगा कि <laughs> जस्ट लाइक बहुत मेहनत करने के बाद आप इन्हें मिले हो, ठीक है। लियो हो सकते हैं ये पर्सन, और इन पर्सन को ऐसा लगेगा कि आपको लग सकता है कि ये पर्सन बहुत गुस्से वाले हैं, या इन पर्सन को लग सकता है कि आप बहुत गुस्से वाले हैं जिनको हैंडल करना बहुत मुश्किल है, बट क्वाइट इम्पॉसिबल नहीं है। तो चीज़ें बहुत अच्छी चलने वाली है, नोट लाइक दैट कि चीज़ें ख़राब चलेंगी, लेकिन आपके पर्सन ऐसे होंगे जो गिव अप नहीं करते, ईजिली हार नहीं मानते।
इस रिश्ते में, इस मैरिज में स्ट्रगल देखने को मिल सकता है, बट हार ना मानने की सिचुएशन ही ऐसी है जो चीज़ों को मैरिज तक लेकर जाएगी। ये पर्सन आफ्टर मैरिज रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक रखेंगे। ये पर्सन डोनेशन करेंगे और काफ़ी ज़्यादा डोनेशन करेंगे और ये पर्सन हो सकता है कि आपके हाथों से भी डोनेशन करवाएं, जगह जगह मंदिर टेम्पल्स में आपके साथ विजिट करें एंड देन आपको बोलें कि आप भी अपने हाथों से डोनेट करो सो दैट आगे की लाइफ काफ़ी अच्छी रहे। इक्वल गिव एंड टेक में ये पर्सन बिलीव रखेंगे एंड ये पर्सन किसी भी कोस्ट पर आपको खोना नहीं चाहेंगे। ये पर्सन के लिए जस्ट लाइक आप क्वीन और एम्परर हो और इन्होंने इन्होंने बहुत मेहनत और शिद्दत से आपको पाया है। इस शादी में बहुत स्ट्रगल था, बहुत परेशानियां, फाइव फाइव मरकरी में बहुत प्रॉब्लम है, आप डिसीजन नहीं ले पाते हो या ये पर्सन ईजिली डिसीजन नहीं ले पाते हैं बिकॉज सेवन ऑफ कप्स भी है। बट फाइनली जब ये डिसीजन ले लेंगे, हो सकता है आप इस पर्सन को ऑलरेडी जानते हो और ये डिसीजन ना बना पा रहे हो, माइंड सेट ना कर पा रहे हो, बट जब ये सेट करेंगे तो ये हर एक चीज़ पर विन कर जाएंगे। और जब तक ये नहीं सेट कर पा रहे हैं तब तक थोड़ी प्रॉब्लम तो है ही इनके साथ। रेस्ट ये पर्सन आपको चर्च, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा जहाँ पे भी ये बिलीव करते हैं वहाँ पर आपको लेकर जाएंगे। इन पर्सन को किसी का एहसान लेना बिल्कुल पसंद नहीं है, दहेज लेना, किसी से गिफ्ट लेना बिल्कुल पसंद नहीं है या दहेज देना बिल्कुल पसंद नहीं है। ये person quite independent, well mature और बहुत ही ऊंचे विचारों वाले पर्सन होंगे। ओके, ये पर्सन आपको टाइम टू टाइम नए नए ऑफर्स देते रहेंगे, नए नए सरप्राइजेस देते रहेंगे, नए नए गिफ्ट्स देते रहेंगे एंड इस आपकी लाइफ में स्पार्क को कभी ख़त्म नहीं होने देंगे। ये पर्सन इनिशियल काफ़ी ज़्यादा कंजर्वेटिव होंगे, जल्दी से ओपन अप नहीं होंगे, काफ़ी ज़्यादा बाउंड्रीज इनकी लाइफ में होंगी, बट जब ये ओपन हो जाएंगे तब ये सब कुछ शेयर करेंगे, तब ये कुछ भी नहीं छुपाएंगे। और ये पर्सन आपकी लाइफ में तब आएंगे जब इनके लाइफ में कोई कनेक्शन ओवर हुआ हो या फिर आपके लाइफ में कोई कनेक्शन ओवर हुआ हो। तो ये थी आप लोगों की रीडिंग कि आफ्टर मैरिज आप लोगों के साथ, आप लोगों का आपके स्पाउस के साथ कैसे कंपैटिबिलिटी रहेगी। रूठना मनाना चलता रहेगा इस रिलेशनशिप में, नोकझोंक भी चलेगी इस रिलेशनशिप में, लेकिन उतनी डीप और इंटेंस अंडरस्टैंडिंग और डीप और इंटेंस लव भी होगा इस रिलेशनशिप में। एक दूसरे को समझोगे आप, एक दूसरे की कदर करोगे आप, एक दूसरे को वैल्यू करोगे आप, एक दूसरों से सब कुछ शेयर करोगे आप, ठीक है। तो बहुत जल्दी वो चीज़ें सॉर्ट आउट भी हो जाएंगी। नो नथिंग लाइक दैट कि बहुत जो स्ट्रेस दे आपको। तो ये थी आप लोगों की रीडिंग। आई होप कि रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स भी बुक करा सकते हो, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। और अभी डिस्काउंट पर भी रीडिंग्स हैं जिसमें अप टू फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है, उसकी डिटेल कम्युनिटी टैब में अवेलेबल है। Bye for now, have a good day, take care, love you.